देखिए elements of earth magnetic field, मतलब अर्थ मैग्नेटिक फील्ड को एक्सप्लेन करने के लिए वो तो आपने GeographicMeridian और ये मेरिडियन और इक्वेटर ये सब आप एक्सप्लेन कर चुके हैं। अर्थ को के मैग्नेटिक फील्ड को एक्सप्लेन करने के लिए कुछ दो तीन चीज़ें हैं जिन्हें एक्सप्लेन करना ज़रूरी है। उसके लिए सबसे पहले आपको एक चाहिए Dip निडल, क्योंकि हर चीज़ आपको मेजर करने के लिए क्या करना पड़ेगा, एक मैग्नेटिक कंपास लेनी पड़ेगी। तो एक Dip निडल हम लेंगे, Dip निडल। देखो Dip निडल होती क्या है पहले समझ लीजिएगा। निडल देखी है ना आपने, ना वो सुई वाली नहीं, वो निडल देखी ना, मैग्नेटिक निडल देखी है। देखो ये मैग्नेट निडल क्या होती है, ऐसे बीच में एक पायोट होती है। पायोट जानते हो ना, कीलकित होना, Hindi बोला अबाउट ऑफ हो गया ना, पायोट सही है, मतलब बीच में छेद न कहिए, इसमें एक तरीके से दो पॉइंटर ऐसे निकाल दो, ऐसे इसको कर दो कि इसके चारों तरफ घूम सके, ठीक है। तो ये निडल ऐसे घूमती है। अगर ऐसे बनाई जाए ये कि ये ऊपर नीचे भी घूमे, इसको कहते हैं Dip निडल, मतलब कुछ Angle से नीचे ऊपर भी घूम सकती है, तो उसको कहते हैं Dip निडल, ठीक है। तो पहले तो Dip निडल की डेफिनेशन लिखिएगा। अब मैग्नेटिक निडल, <clears throat> अब magnetic needle which is free to rotate, a magnetic needle which is free to rotate in vertical plane, in vertical plane is called dip needle, dip needle. देखिए आपने अगर लैब में देखी हो, निडल एक बड़ी सी होती है ऐसे, एक गोल गोल सी होती है, उसमें एक सुई बीच में ऐसे ऐसे घुमा करती है, ठीक है। तो वो जब मौका पड़ेगी तो ये निडल ऊपर नीचे भी ऐसे मूव कर सकती है, मतलब कुल मिलाकर के हॉरिजॉन्टल से ऊपर नीचे मूव कर सकती है, ऐसे फ्री होती है, तो उसको कहते हैं Dip निडल, ठीक है। अब तीन चीज़ें जो यहाँ जानकारी करनी है। नंबर वन इसमें लिखिए, इसी में AngleOfDeclination, AngleOfDeclination, decline मना करना। देखिए हमने क्या कहा कि भाई हमने जब दूर से अपने मैग्नेट को वहाँ पर, वहाँ किस शहर में पाया गया था मैग्नेट, मैग्नीशिया में इसे लटकाया तो नॉर्थ डायरेक्शन में वो जाके ठहरा, ठीक है। पिक्चरों में देखा होगा वो जब कभी कोई एक छोटे से बच्चे से क्रिमिनल को कहते हैं तो कहें किसने मारा, कहें इसने मारा, वैसे उंगली करता है, ठीक है। और बाद में क्रिमिनल क्या करता है, अपने आप को हटा लेता है, दूसरा आदमी खड़ा हो जाता है, बोले पकड़ ले गया मास्टर को, पता चला मारा उसने। तो अब नॉर्थ ऐसे है ना, नॉर्थ कितनी दूर होगा वहाँ से, हज़ारों किलोमीटर दूर होगा, ठीक है। लेकिन जब हम लेके गए मैग्नेट को तो क्या उसी एग्जैक्ट नॉर्थ में पहुँचा वो? नहीं पहुँचा ना। मतलब ये अर्थ है, ये नॉर्थ और ये नॉर्थ, ये साउथ जी। नॉर्थ जी और साउथ जी मतलब रेस्पेक्ट से है, नॉर्थ जी मतलब ज्योग्राफिकल नॉर्थ। और जब आपकी मैग्नेट गया, आपकी मैग्नेट गया क्या ये निडल तो यहाँ पहुंची ना, यहाँ पर के कौन थे, नॉर्थ मैग्नेट और साउथ मैग्नेट, तो इसके बीच के एंगल को कहते हैं AngleOfDeclination. तो मैं एक्सिस नहीं बोलूँगा, मैं मेरिडियन बोलूँगा, पूरा प्लेन, पूरा प्लेन। तो यानी कि आपका GeographicMeridian और, अ, MagneticMeridian के बीच के एंगल को क्या कहते हैं, AngleOfDeclination. तो लिखिएगा the at any point on the earth, at any point on the earth, at any point on the earth, at any point on the earth surface, earth surface, <clears throat> the angle between GeographicMeridian, चुंबकीय याम्योत्तर और, अ, क्या कहते हैं वो, भौगोलिक याम्योत्तर के बीच के कोण को कहते हैं angle between GeographicMeridian and the MagneticMeridian is called AngleOfDeclination. को जहाँ पहुंचा रही है वो इक्वेटर से नहीं मतलब है, डिक्लाइन मतलब होता मना कर देना, वो मना कर रही है हम नहीं जाएंगे, हम उन्हें जब हम यहाँ जेबे तुमका चलेगा चलो ना चलेगा ना चलो, इसलिए इसका नाम लिया AngleOfDeclination. देखिए this angle is 11.3 degree, कि 5 है कितना है जो एनसीईआरटी में रखिएगा, 11.5 है शायद 3 लिखा हुआ है, जो भी है 11.3 या 11.5 जो भी है वो लिख लीजिएगा। अगर आगे लिखिए AngleOfDip, AngleOfDip और magnetic inclination, angel of dip, angel of dip और मैग्नेटिक इंक्लिनेशन, मैग्नेटिक इंक्लिनेशन। यहां तक पहुंचने के पहले आपका जो पहला का कॉन्सेप्ट है वो क्लियर होना चाहिए, ठीक है, कि मेरिडियन वेरिडियन पूरा सब मालूम होना चाहिए। जरा देखिए AngleOfDip होता क्या है, <clears throat> मैं डायग्राम में समझाऊं तो ठीक है, देखिए ध्यान से। आप एक्सपेरिमेंट करते कहाँ हैं, लैब में, लैब में करते हैं ना, तो लैब आपका एक हॉरिजॉन्टल प्लेन है, तो आपके हिसाब से निडल वहीं पर ऐसे ऐसे घूमनी चाहिए, ठीक है। कुछ प्लेसेस ऐसे आते हैं जहाँ निडल घूम जाते हैं, उसको हम बहुत जगह ले जाते हैं अलग अलग जगह, तो निडल अपने हॉरिजॉन्टल से नीचे की ओर झुक जाती है, तो जितने एंगल से झुकती है उसको क्या कहते हैं, ये तो समझ में बात नहीं आई, कम कम आई समझ में, आप समझिएगा ज़्यादा ध्यान से। ये मेज है, मैग्नेटिक फील्ड कैसे चल रहा होगा, ऐसे निकल के ऐसे घूमा होगा ना, ऐसे घुमा होगा ना, तो अगर आप इस मेज के हॉरिजॉन्टल आप ऐसे निडल रखें तो जब मैग्नेटिक फील्ड घूमेगा तो निडल घूम रही नहीं घूम रही है, झुक गई ना ये, बोले नहीं उठ गई, तो बात वही है, झुकना को या उड़ना को, ठीक है। तो यानी कि ये घु-, झुक गई, वो ऐसे घूम गई, फिर ऐसे घूम के ऐसे नॉर्थ पोल में जाएगी। तो ये जो हॉरिजॉन्टल से झुक जाती है ना, इसी को क्या कहते हैं, AngleOfDip. ये अलग-अलग जगह पे अलग-अलग होती है, ठीक है। जरा इसको डायग्राम से समझने की कोशिश करिएगा। ये हमारा, ये हमारी अर्थ है, ठीक है। और ये इसको आप केवल मैग्नेट बनाइए, आप अर्थ मैग्नेट बनाइए। अर्थ मैग्नेट ऐसे होता है ना, थोड़ा सा अर्थ मैग्नेट एग्जैक्ट वर्टिकल ना होकर के कुछ एंगल से झुका होता है ना। कितने डिग्री से झुका होता है, 11.5 के आसपास झुका होता है ना। ये मैग्नेट की एक्सिस होती है। ये अर्थ मैग्नेट का कौन सा पोल होता है और ये कौन सा पोल होता है, नॉर्थ पोल होता है। यानी ये साउथ पोल है, ये नॉर्थ पोल है। ये मैग्नेटिक लाइंस ऐसे निकल के ऐसे जाएँगी ना, इसके अंदर हम नहीं जा रहे हैं, हम बाहर की बात कर रहे हैं, ठीक है। ऐसे जाएँगी ना। और ये जो इसके, ये क्या है, MagneticEquator है, इक्वेटर है ना। ये अर्थ है, समझिए अर्थ बनी हो तो हम अर्थ के मैग्नेट को दिखा रहे हैं। अब आप निडल को लेके जाओगे तो जहाँ पे निडल रखोगे वो यहाँ पर, जैसे यहाँ रखी है आपने, ये निडल ऐसे दिखेगी, ठीक है। अब अभी ऐसे नहीं आएगी, ऐसे यहाँ से निकलेगी, ऐसे निडल ऐसे निकलेगी ना। ये कौन सा पोल है, नॉर्थ पोल है ना। तो जब निडल रखोगे यहाँ पर तो इसकी तरफ निडल का कौन सा पार्ट होगा, साउथ या नॉर्थ? अगर निडल नॉर्थ होगा ना तो निडल बिल्कुल वर्टिकली ऐसे रहेगी यहाँ पर, प्रैक्टिकली समझिएगा, नहीं रहेगी, ऐसे रहेगी ना बिल्कुल। अरे भाई ये साउथ पोल है ना, ये नॉर्थ पोल है ना, तो आपकी मैग्नेटिक निडल का साउथ पोल होगा ना, इधर एरो इधर की ओर होगा ना। और जब घुमा के ले जाओगे तो यहाँ पर, जब यहाँ पर आप खड़े हुए हैं, आप कैसे खड़े होगे, अर्थ पे कैसे खड़े होते हैं आप? कहीं पर भी आप दिखाओगे तो आप कैसे दिखाओगे, जरा पूरी अर्थ पे अपने आप को खड़े करो तो आपको लगेगा हम ऐसे खड़े हैं जहाँ जहाँ पे हैं, लेकिन आप तो सीधे खड़े हो ना। तो यहाँ पे कोई व्यक्ति खड़ा है ना, यहाँ पर, यहाँ पर एक व्यक्ति होगा, जैसे मम्मी बनाती है उसमें भैया दूध में, वही बना दो ये लो। तो यहाँ पर मैग्नेटिक निडल ऐसे जाएगी ना, ये है निडल, ये हॉरिजॉन्टल जाएगी और यहाँ आकर के क्या हो जाएगी, निडल ऐसे परपेंडिकुलर हो जाएगी ना। तो अब बताओ हर जगह, अच्छा यहाँ पे देखो ये हॉरिजॉन्टल है, निडल ऐसे घूम रही नहीं घूम रही है, ऐसे नीचे की तरफ ऐसे घूम रही है ना। इसको जरा इस डायग्राम को इस जगह समझ लीजिए, समझ में आ जाएगा। देखिए जब यहाँ पर निडल आई होगी, अगर मैं मान लूँ ये हॉरिजॉन्टल है तो क्या निडल ऐसे आ रही है, निडल ऐसे घूम गई है ना, ऐसे नहीं घूम गई है, तो ये हॉरिजॉन्टल से जितने एंगल घूमी है इसी को क्या कहते हैं, AngleOfDeclination. तो यहाँ पर angle of declination, sorry angle of dip, यहाँ पर AngleOfDip कितना है, 90 डिग्री। समझ में बात आ रही नहीं आ रही है? और यहाँ पे कितने डिग्री है? 0 डिग्री है। तो थोड़ी कहानी लिख लीजिए, इसकी डेफिनेशन लिखिए, AngleOfDip. The AngleOfDip at a place, the AngleOfDip at a place, the AngleOfDip at a place is the angle between the, is the angle between the direction of Earth's magnetic field, direction of Earth's magnetic field, Earth's magnetic field and the horizontal, and the horizontal component of Earth's magnetic field, and the horizontal component of Earth's magnetic field, horizontal component of Earth's magnetic field. Paragraph change करके लिखिए, AngleOfDip at the equator is 0 degree. ये इक्वेटर है, ये कौन सा इक्वेटर है? MagneticEquator. ये कौन सा इक्वेटर है? MagneticEquator, चुंबकीय निरक्ष। AngleOfDip at the equator 0 degree and at the pole is 90 degree. Practically बात समझ में आ गई है। अब जरा लैब में समझ लीजिएगा। देखो इधर लैब में ये आपका हॉरिजॉन्टल प्लेस है, है ना, ये हॉरिजॉन्टल प्लेस है, यानी कि बी हॉरिजॉन्टल। जो लैब के अंदर आप हैं वो बी हॉरिजॉन्टल है। जो भी आपकी निडल घूमती है लैब में वो हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट बताती है, ठीक है। लेकिन मैग्नेटिक फील्ड तो ऐसे घूमता है ना, तो प्रैक्टिकली अगर आप समझिएगा, सरफेस से निकला मैग्नेटिक फील्ड, अब मेज मान लिया थोड़ा सा ये फ्लैट है, यहाँ से फील्ड ऐसे घूमेगा तो आपकी निडल भी बस ये हॉरिजॉन्टल से थोड़ा सा झुक गई, इसी को कहते हैं AngleOfDip, ठीक है। तो अगर ये AngleOfDip नहीं, ये मैग्नेटिक फील्ड है ना आपका, अर्थ मैग्नेटिक फील्ड, ये आपका अर्थ मैग्नेटिक फील्ड है और ये AngleOfDip है। इसको इंडिकेशन जो भी बुक में दिया हो, क्या दिया है? थीटा, इसको थीटा। शायद AngleOfDeclination को एनसीईआरटी में डी लिखा गया है, AngleOfDeclination को एनसीईआरटी में कैपिटल डी लिखा गया है। आप कुछ भी लिखिए, अल्फा लिखिए, लेकिन आप बता दीजिए आप किसको अल्फा मान रहे हैं, ठीक है। तो ये आपका AngleOfDip हो गया। अगली हेडिंग डालिए, the Horizantal_component_of_earth's magnetic field. नहीं, इसी में समझाया जाएगा अभी। Horizantal_component_of_earth's magnetic field, Horizantal_component_of_earth's magnetic field, ये अर्थ का मैग्नेटिक फील्ड है, ठीक है। ये जो आपकी लाइन जा रही है ना, ये बी है। अगर आप डायग्राम बढ़िया हम बना नहीं पाते हैं इसलिए वो बढ़िया बन नहीं पाता है। ये जो लाइन जा रही है, आपकी निडल वैसे घूमेगी ना, नहीं घूमेगी। तो अगर ये हॉरिजॉन्टल लाइन है, यहाँ पर आप खींच दो, ये हॉरिजॉन्टल लाइन है, तो ये मैग्नेटिक निडल ऐसे घूम जाएगी ना, ऐसे। तो ये जितने एंगल से घूमी है इसी को हम क्या कहते हैं? AngleOfDip.
तो लिखिए BE is the BE is the earth magnetic field. ये वो मैग्नेटिक फील्ड है जिधर आपकी निडल घूम रही है, जिधर निडल का पॉइंटर जा रहा है। And BH is the horizontal component, BH is the horizontal component and BV is the vertical component, BV is the vertical component. तो अब बताइए, and theta is the angle of dip, theta is the angle of dip, theta angle of dip है। अब बताइए यहाँ पर बी एच की वैल्यू क्या निकलेगी? बी ई कॉस थीटा निकलेगी? नहीं निकलेगी। और बी वी की वैल्यू क्या निकलेगी? बी ई साइन थीटा निकलेगी। तो अगर हम बी ई निकालना चाहें तो बी ई की वैल्यू क्या निकलेगी? Under root B H square plus B V square. अब देखो इसमें जो चीज़ अननोन होगी, अगर आपको हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट दिया हुआ है, AngleOfDip दिया है, AngleOfDip, तो आपको अर्थ मैग्नेटिक फील्ड आप निकाल सकते हैं, ठीक है। अगर थीटा निकालना हो तो दोनों को डिवाइड कर दो, तो टेन थीटा क्या निकलेगा? B V upon B H. तो यहाँ से थीटा की वैल्यू हम AngleOfDip की वैल्यू भी निकाल सकते हैं, B V upon B H, ठीक है। नोट करिए इसको। अच्छा, जो हॉरिजॉन्टल वर्टिकल की बात करो, ये न्यूमेरिकल में दिक्कत क्रिएट करते हैं, जरा समझने की कोशिश करो, सावधान। मैं हॉरिजॉन्टल प्लेन में अपने लैब में खड़ा हूँ, ये नॉर्थ है, ये साउथ है, मैग्नेटिक फील्ड नॉर्थ और साउथ होती है। ये कौन सा कंपोनेंट है? Horizontal component. और ये कौन सा कंपोनेंट है इसके परपेंडिकुलर? Vertical component, ठीक है भाई। मैग्नेटिक फील्ड तो बिल्कुल इधर थोड़ी होगा ना, मैग्नेटिक फील्ड तो ऐसे घूम रहा होगा। ये हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट, ये वर्टिकल कंपोनेंट। जरा समझिएगा, ये नॉर्थ साउथ डायरेक्शन में है, नॉर्थ साउथ डायरेक्शन में अगर ईस्ट वेस्ट डायरेक्शन से कोई रॉड ऐसे गिरती है तो हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट इसको रोक लेगा ना, और फिर भी गिरना चाहती तो इसको उसको काटते हुए नीचे जाना पड़ेगा। यानी कोई ईस्ट वेस्ट डायरेक्शन में अगर कोई रॉड है वो ऊपर से गिराई जाती है तो कौन से कंपोनेंट को कट करेगी? वो हॉरिजॉन्टल को कट करेगी, नहीं कट करेगी। ये नॉर्थ साउथ हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट, ये ईस्ट वेस्ट से एक रॉड गिरी, ये रोक लेगा इसको। अगर नहीं रोक रहा मतलब ये इसको काटता हुआ आगे जा रहा है, ठीक है। अब ये वर्टिकल कंपोनेंट है, ठीक है, तो अगर ऐसे कोई बॉडी गिरेगी तो इसको नहीं कट करती है, इसके बीच से निकल आएगी। अगर ऐसे जाएगी, भाई ये, ये हॉरिजॉन्टल है, और अगर ऐसे ही कोई बॉडी जा रही है तो उसको कट नहीं करेगी, ठीक है, ये वर्टिकल को कट करेगी। अगर ऐसे जा रही तो वर्टिकल को कट करेगी। तो ये प्रैक्टिकली जब आप इंडक्शन पढ़ाया जाएगा तो वहाँ समझने की कोशिश करेंगे कि कौन सी बॉडी कैसे गिर रही है, तो कौन से कंपोनेंट को कट कर रही है, ठीक है। और मैग्नेटिक फील्ड कट करना मतलब आपकी बॉडी से जो मैग्नेटिक फ्लक्स गुजर रहा है उसमें चेंज होना, और चेंज होना मतलब एक इलेक्ट्रिक फील्ड क्रिएट होना। जो लोग दौड़ते हैं वो जानते हैं जब दौड़ोगे तो ये पैरों वैरों में जैसे चुनचुनाहट शुरू हो जाती है, ब्लड वगैरह में ब्लड सर्कुलेशन बढ़ता है। तो केवल ब्लड सर्कुलेशन नहीं होता, जब आप दौड़ते हैं ना तो आपकी बॉडी से मैग्नेटिक फील्ड भी कट होता है। उस मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज होने से आपकी बॉडी में एक इलेक्ट्रिक फील्ड क्रिएट होता है, ठीक है। तो उसका भी कुछ ना कुछ उससे लेन देन होता है। अब वो तो एथलीट लोग जाने। तो यह बात समझ में आ गई, ठीक है, इसको देख लीजिएगा। देखिए ये अर्थ है, है ना, ये नॉर्थ ज्योग्राफिक है या साउथ ज्योग्राफिक है, ये नॉर्थ मैग्नेटिक या साउथ मैग्नेटिक, इसके बीच के Angle को क्या कहते हैं, AngleOfDeclination. यहाँ पर देखिए क्या होगा, ये हमारा शहर है, एक्स हमारा शहर है, और हमने कहा था जो GeographicMeridian होता है उसमें क्या करते हैं, ज्योग्राफिक नॉर्थ, ज्योग्राफिक साउथ और आपका शहर, ये मिला दिया हमने। ये जो प्लेन बना ना, ये क्या है, ये जो प्लेन ऊपर वाला ऐसे दिख रहा है आपको, ये हो गया आपका जो इसके पीछे है, ये हो गया आपका GeographicMeridian, GeographicMeridian. अब देखिए चूंकि नॉर्थ मैग्नेटिक थोड़ा इससे नीचे है तो नॉर्थ मैग्नेटिक नीचे बना दिया, और नॉर्थ मैग्नेटिक, साउथ मैग्नेटिक और आपका शहर, इसको मिला के जो हमने प्लेन खींचा ये है आपकी, अ, MagneticMaridian, और ये इनके बीच का Angle होता है, इसी को कहते हैं AngleOfDeclination, ठीक है।